हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी और हेल्दी सी ये रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से घर में इंग्रेडिएंट्स आराम से मिल जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये टेस्टी और हेल्दी रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 50 ग्राम जो ramas ki fali होती हैं वो ली है और इनको पतला और लंबी शेप में काट लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है एक टमाटर, इसको भी मैंने बिल्कुल पतला और लंबी शेप में काटा हुआ है। और यहाँ पर मैंने एक बड़ी गाजर ली है और इसको भी मैंने पतले और लंबे हिस्सों में काट लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ी shimla mirch ली है, आप देख पा रहे हैं ये भी मैंने पतली पतली और लंबी लंबी शेप में काटा है इसको। यहाँ पर मैंने ले ली है दो बड़ी प्याज, इनको भी मैंने बिल्कुल बारीक पतला और लंबी शेप में काटा है। अब मैंने यहाँ पर जो ये निकाली थी फली के बीज रवास के, वो मैंने इसमें यूज़ करने के लिए पहले ही निकाल लिए थे। अब मैंने यहाँ पर काले चने ले लिए हैं जो कि मैंने उबाल कर पहले ही ठंडे करके रख लिए थे। ये चने क्या हैं, इसमें बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत ही अच्छा स्वाद भी देते हैं। तो चलिए बनाना अब शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने अब इसमें सोयाबीन 50 ग्राम ली है, इसको मैंने 2 घंटे तक अच्छे से भिगो लिया था, जाकि स्पंजी सी ये हो गई है। तो चलिए अब आगे की तैयारी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर एक नॉन स्टिक की कढ़ाई ले ली है और इसमें ऑयल अब डाल लिया है। ऑयल लिया है मैंने एक बड़ा चमचा और गैस को यहाँ पर लो टू मीडियम रखना है। देखिए तेल गरम हो चुका है। अब डाल देंगे इसमें हम प्याज और इसको अच्छे से अब चला देंगे एक से दो बार के लिए और ज़्यादा नहीं भूननी है हमें। अब इसमें डालेंगे हम shimla mirch. Shimla mirch डालने के बाद में भी हम इसको एक से दो बार के लिए ऐसे ही चला देंगे। अब इसमें डालेंगे हम फली, जो फली हमने काट के रखी थी। अब डाल देंगे गाजर। अब डालेंगे इसमें हम जो बीज हमने निकाल के रखे थे ramas ki fali के, और अब डालेंगे हम इसमें अपने काले चने। चलिए अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। जो सभी सब्जियां हमने इसमें डाली हैं इनको अच्छे से मिला लेते हैं। और ये सब्ज़ी क्या है, आप किसी भी मौसम में कभी भी बनाइए और बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी तो ये होती ही है। तो अब 2 मिनट के लिए सिर्फ इसे ढक के रख देंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं, 2 मिनट हो गई हैं और सब्ज़ी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। और बच्चों को इसे टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं और हाँ, जो हेल्दी डाइट पे हैं वो भी इसे खा सकते हैं, उसमें भी ये अच्छा काम करेगी। तो चलिए अच्छे से सब्जी को हम चला लेते हैं। खुशबू तो पहले ही इसमें अच्छी आने लग गई है।
तो ऐसे ही इसे चलाते रहिए ताकि नीचे ना लगे। अब इसमें डालेंगे हम अपनी सोयाबीन। तो देखिए इस तरीके से सोयाबीन में आप जितने चाहें एक में से चार हिस्से या फिर पाँच जो भी करने चाहें कर सकते हैं। मैंने इनको बिल्कुल छोटा छोटा अच्छा से तोड़ लिया है। अब इनको हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद में हम इसको चला देंगे धीरे धीरे। एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आपको पसंद आएगी और आपके घर वाले भी बहुत पसंद आएँगे और बच्चों और बड़ों के लिए सभी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अब डालेंगे इसमें लास्ट में हम टमाटर। हमने पहले टमाटर इसलिए नहीं डाले थे, टमाटर क्या है बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, तो इसलिए हमने इनको बाद में डाला है। और गैस को यहाँ पर मीडियम ही रखना है, हाई न रखना है। हाई रखेंगे तो हमारी सब्ज़ी जल जाएंगी। अब इसमें डालिए छोटी आधा चम्मच काली मिर्ची। अब डालेंगे चिली फ्लेक्स। अगर आप चिली फ्लेक्स ना खाना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब डालेंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी, एक छोटी चम्मच सूखा धनिया पाउडर और एक छोटी नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब डालेंगे हम इसमें एक छोटी चम्मच रेड मिर्ची पाउडर। अब इनको डालने के बाद में हम इनको अच्छे से चला देंगे ताकि जो हमने मसाला ऊपर से डाला है ये अच्छे से इसमें मिल जाए। और आप एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपके घर पे कोई छोटी इवेंट भी पार्टी हो या बच्चे का बर्थडे हो तो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी और आपके रिश्तेदारों को भी बहुत पसंद आएगी। अब इसमें हमने छोटा एक गिलास यानी 250 ग्राम इसमें पानी डाला है। अगर आप सूखी खाना चाहें तो भी इसमें थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा ताकि जो हमने सब्जियां डाली हैं वो अच्छे से इसमें पक जाएं। तो अब इसको अच्छे से चलाने के बाद में हम, और इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहेगा, अब इसको दो से तीन मिनट के लिए हम अच्छे से लो टू मीडियम गैस पे इसको पकने देंगे ताकि हमारी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो चलिए दो से तीन मिनट हो चुकी हैं, हम अपनी सब्ज़ी देख लेते हैं। आप देख पा रहे हैं एकदम अच्छे से बन चुकी है और कलर भी बहुत ही अच्छा आ रहा है, खुशबू भी वाकई में बहुत ही अच्छी आ रही है। देखिए आप देख पा रहे हैं ना, अच्छे से पक चुकी है। एक एक सब्ज़ी इसमें बहुत ही अच्छे से पक गई है। और ये सब्ज़ी क्या है, बहुत ही हेल्दी होती है और डाइट वालों के लिए भी बहुत ही हेल्दी होती है। तो हल्का सा रसा सा है, इसमें ज़्यादा नहीं है, आप देख पा रहे हैं। तो चलिए अब हम सब्ज़ी बंद कर देते हैं। यहाँ पर हमारी जो सब्ज़ी है टेस्टी सी बनकर तैयार हो चुकी है। तो देखिए लग रही है ना, एकदम देखने में भी सुंदर लग रही है, मन कर रहा है ना खाने के लिए। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार ये रेसिपी, आपको बहुत पसंद आएगी। आप इस रेसिपी, इस सब्ज़ी को आप चावल के साथ या फिर चाउमीन के साथ, मैगी के साथ, रोटी के साथ या पूड़ी के साथ, जिसके भी साथ खाना चाहें खा सकते हैं। मैं यहाँ पर ले रही हूँ थोड़ी सी सब्ज़ी चावल के साथ, आप देख पा रहे हैं।
तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।